दोस्तों, 2024 शारदिय नवरात्री शुरू होने से पहले अपने भवन से और मुख्य द्वार से तुरंत हटाएं. ये चीजें माता शेरो वाली ऐसे घर में कभी नहीं आती, जिस घर में होती है, यह वस्तुएं आज ही घर से बाहर फेंके. अगर आपने ये चीजें घर से बा अंगा जल की हर एक बूंद की तरह पवित्र माने जाते हैं. ये शुभनों के नो दिन भक्तों के जीवन में विशेश फल की सौगात लेकर आते हैं. आपको बता दें, 2024 में इस साल मा दुर्गा पालकी पर सवार होकर पृत्वी लोक पर पधार रही है. शास्त्रों में वर जीवन सुखमय हो जाता है. भक्ती का आनंद भरपूर लाब भक्त जनों को मिलता है. दोस्तों, इस बार नवरात्री पूरे नो दिनों तक मनाई जाएगी न, एक भी दिन कम न ज्यादा पूरे के पूरे नो दिनों तक मनाई जाएगी मा. वैश्नोरानी की विशेश इस बार 2024 में 3 अक्टूबर दिन गुरुवार से शुरू होकर 12 अक्टूबर शनिवार के दिन समाप्थ होंगे. ऐसे में शारदीय नवरात्री पर माता दुर्गा की कृपा पाने के लिए कलश स्थापना का शुभ मुहूर्थ है. 3 अक्टूबर को सुभह 6 बजकर 19 मिनट से सुभह 7 बजकर 23 मिनट तक. साथ ही अभिजीत मुहूर्थ है. 11 बजकर 52 मिनट से लेकर दोपहर 12 बजकर 40 मिनट पर होगा. मुहूर्थ में की गई पूजा अति उत्तम, मंगलकारी, मनोवांचित फल प्रदान करने वाली मानी जात इससे समस्त देवी देवताओं की कृपा आनंद पूर्वक बरस्ती है और पूजा पाठ का फल कई हजार गुना प्राप्त होता है. ऐसे में जो व्यक्ति नवरात्र आने से पहले घर से ये चीज़ें हटा देता है, तो उसके घर में मा वैशनों का आगमन होता है. माता लक जो अगर आपके घर में होती है, तो माता शेरावाली कभी नहीं करती. ऐसे में वास फिर चाहे आप कितनी ही पूजा पाठ कर लें, माता दुरगा ऐसे घर में कभी नहीं आती. ऐसे घर से देवता भी कुपित रहते हैं दोस्तों. पूरी जानकारी को देखने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें. और एक लाइक तो बनता है दोस्तों. सबसे पहले नवरात्री के पहले ही दिन मंदिर की अच्छी तरह से साफ सफाई कर ले. मंदिर जितना सफा होगा, फल उतना ही साफ. यानि इतना मिलेगा कि जोली छोटी पड़ जाएगी. मंदिर को नवरात्री का वरत नहीं रखना चाहिए. इससे उनकी जान को खत्रा हो सकता है, क्योंकि इस वरत में शरीर को अधिक शक्ति की जरूरत होती है. फल जूस इत्यादी की आवश्यक्ता पड़ती है. बच्चे वरत रखने में सक्षम नहीं होते. बच्चे यदी रख भी ल जित कर दें. फिक स्थिती पर पड़ जाता है और घर में क्लेश बढ़ता है. वहीं अगर उन्हें सही दिशा में और सही स्थान पर रखा जाए, तो यह घर में सकारात्मक उर्जा फैलाते हैं और घर में सुख शान्ती बनी रहती है. दोस्तों, वास्तु के अनुसार घर का मुख्य द् सबी तरह के सुख, सम्रिध्य और वैभव का प्रवेश द्वार होता है. लेकिन अगर इसकी दिशा गलत हो या फिर कोई ऐसी चीजें इसके सामने रखी जाए, तो नकारात्मकता फैलती है. तो इससे घर में कलेश, बीमारियां और दरिद्रता घर में प्रवेश करती है. इसी कारण वास्तु शास्त्र में घर के मुख्य द्वार को बहुत अधिक महत्व दिया गया है. वास्तु के अनुसार, मुख्य द्वार के सामने कुछ ऐसी चीजें हैं जो कभी नहीं होनी चाहिए. ये चीजें अशुब तो होती ही है. साथ ही साथ ये कई तरह की इनका असर परिवार की महिलाओं पर, बड़े बुजुर्गों पर, घर के बालकों पर, तथा ऐसे ही कई चीजें परिवार के हर एक सदस्य पर बुरा असर डालती हैं और उन्हें स्वास्त्य के साथ ही आर्थिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है. तो ऐसे में हम जा इनका असर घर के मुख्य द्वार के सामने गंदे पानी का जमाव होना बड़ा ही अशुब होता है. ये वास्तु दोश का कारण बनता है. साथ ही साथ इस गंदे पानी में कई हजार गुना बैक्टीरिया पनपते हैं, जो परिवार के सदस्य को बीमार कर सकते हैं. गंदे घर के सामने कोई भी गंदा पानी जमा होता है, तो उसे तुरंत हटा देना चाहिए, या जिस गड़े में गंदा पानी है, उसे सीमेंट से भर देना चाहिए, वास्तु के अनुसार इसे उचित नहीं माना जाता, इससे धन नश्ट हो जाता है. गरीबी सर पर चढ़ जाती कांटेदार पौधे अगर घर के सामने लगे हो, तो ये परिवार में चुभन का काम करते हैं, रिष्टों में चुभन पैदा हो जाती है. कांटेदार पौधे नकारात्मक्ता का कारण बनते हैं, घर के सामने या घर के बगल में कांटेदार पौधे कभी नहीं लगाने चा गर के आसपास होना भी घौर अनर्थ माना जाता है। कांटेदार पौधे को जितना जल्दी हो सके अपनी भलाई के लिए तुरंत हटा दे। कांटेदार पौधे लगाने से शत्रूओं की संख्या बढ़ जाती है। दोस्तों, घर के मुख्य द्वार पर केवल खुश्बूदार पौधे, तुलसी का पौधा, हरे, गुलाबी, लाल, पीले, फूलों के पौधे ही लगाने चाहिए। इनकी सुगंध से माता लक्ष्मी आकर्शित होती है और घर में अपना वास बना लेती है दोस्तों। नमबर तीन, कूड़ा दान, कूड़ा डालने में आसानी हो जाए। इसलिए कुछ लोग कूड़े दान को मुख्य द्वार के सामने सठा कर रख देते हैं, अथवा घर के सामने ही रख देते हैं, लेकिन वास्तु शास्त्र के अनुसार ये बहुत ही कष्टकारी होता है और नमबर तीन, की साथ मुख्य द्वार पर जाडू, पोछा, वाइपर आदी भी नहीं रखना चाहिए, बहुत ही अशुभ माना जाता है दोस्तों। घने पेड पोधे नहीं होने चाहिए, इससे वास्तु दोश उत्पन्न होता है, साथ ही साथ इससे सूर्य प्रकाश घर में प्रवेश नहीं कर पाता है, प्राथा काल में घर के मुख्य द्वार से सूर्य प्रकाश घर में प्रवेश करता है, तो ये स्वास्थे के द्रिष 6. बैल का उपर चढ़ना, घर के आगे से बैल का उपर चढ़ना, बहुत ही अशुभ माना जाता है। वास्तु के अनुसार इससे विरोधियों तथा शत्रूओं की संख्या बढ़ती है और व्यक्ति की उन्नती में बाधा निर्मान होता है। कभी नहीं लगाना चाहिए। मुख्य द्वार या फिर कोई भी घर के सामने गड़ा या कीचड नहीं होना चाहिए। ये शोक कारक होता है। इससे शोक समाचार की प्राप्ती होती है। घर के मुख्य द्वार के सामने मंदिर भी बिलकुल नहीं होना चाहिए। अगर घर के मुख्यद्वार के ऊपर अन्यद्वार होना भी नुकसान दायक होता है। इससे धन का नाश होता है। घर के ऊपर पढ़ रही छाया से भी छाया भेद होता है। हालांकि ये देखना होता है कि घर के ऊपर किस की छाया पढ़ रही है, किस दिशा से किस प्रकार की छाया उसी से लाभ या फिर नुकसान का पता चलता है। गर में स्थान दिया जाता है। दोस्तों, नंबर नुकेले के पत्ते की बंधन बाल अपने घर के मुख्य द्वार पर जरूर लगानी चाहिए, इससे माता लक्ष्मी आकर्शित होती है। ऐसे घर पर सदैव अपना आशीरवाद बरसाती रहती है। बंधन बाल के माध्यम से समझ लीजिए कि आपके जीवन के अंदर, घर के अंदर माता लक्ष्मी यश, वैभव, कीर्ती और कुबेर के साथ प्रवेश करती है और आपके घर का मुख्य द्वार माला माल आपको बना देता है। घर का द्वार घर की संपन्नता के बारे में बताता है, तो भूल कर भी घर के मुख्य द्वार के आस पास आपको किसी भी प्रकार का कचरा बिलकुल भी नहीं फैलाना चाहिए, ताकि आपको इसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सके, न कि आपको उसका नाकारात्मक प पौधा इस तरह के पौधे आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर बिलकुल भी नहीं लगाने चाहिए। को अपनी ओर आकरशित करती है और नकारात्मक्ता इन घंटियों की आवाज सुनकर अपने आप बाहर चली जाती है। तो ऐसी चीज अपने घर के मुख्य द्वार पर जरूर लगाए और फिर देखिए कि आपको कितना फायदा प्राप्त होता है। हमेशा दरिद्रता बनी रहती है। कोई शोक समाचार सुनने को मिल सकते हैं। प्राचीन काल से ही यह मान्यता चली आ रही है। वैसे तो चोखट पर बिलकुल भी नहीं बैठना चाहिए। ऐसा करना आपके घर में बरबादी का कारण बन सकता है। और मान्यता है कि जो भी व्यक्ति घर की चोखट पर बैठता है तो उसे आने वाले समय में किसी गंभीर बीमारी का भी सामना करना पड़ सकता है। और ऐसे घर में देवी देवता कभी निवास नहीं करते। और दोस्तों कई बार लोग क्या करते हैं बाहर से सीधे आते हैं और बाहर से सीधे आकर ही गंदे जूते चपल जो भी होते हैं तो उन्हें मुख्य द्वार पर ही विखेड देते हैं या फिर घर के अंदर फेंक देते हैं। इसके अलावा इस बात का भी जरूर ध्यान पर भी ताले पढ़ सकते हैं, जो कि ऐसी मान्यता है, अगर आपको यह जानकारी पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जै माता लक्ष्मी, जै माता दी जरूर लिखें.